चारों ओर से पहाड़ी से घिरा हुआ एक पहाड़ की चोटी पर स्थित भोलेनाथ का यह मंदिर छोटे कैलाश नाम से जाना जाता है। दोस्तों आज की वीडियो में हम छोटे कैलाश चलेंगे और वहाँ के बारे में मैं आप लोगों को आगे वीडियो में जानकारी दूंगा। जुड़े रहे देवभूमि उत्तराखंड के साथ। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। तो आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। मान्यताओं के अनुसार सतयुग में भगवान महादेव यहाँ माँ पार्वती के साथ भ्रमण के लिए आए थे दोस्तों, और उन्होंने इस दौरान जो जहाँ पर अभी शिवलिंग स्थित है वहाँ विश्राम किया था और वहाँ धुनी जलाई थी। और आप धुनी के बारे में नहीं जानते या जागर पद्धति के बारे में नहीं जानते तो आई बटन पे मैं उसका लिंक दे दूंगा, ऊपर प्लेलिस्ट में भी आपको वो वीडियो मिल जाएगी, धुनी किसे कहते हैं और जागर पद्धति के बारे में आप वहां से जान सकते हैं धुनी किसे कहते हैं। तो भगवान शिव और माँ पार्वती ने यहाँ विश्राम किया था और उसके बाद अखंड जो धुनी है दोस्तों वो जलाई थी। यह एक लकड़ियों का समूह होता है, वो जलाई थी। तो उस तभी से लोगों का मानना है कि यहाँ पर खुले आसमान के नीचे शिवलिंग स्थित हो गया सतयुग से ही। और खुले आसमान के नीचे होने के कारण धीरे धीरे काफ़ी पहाड़ की काफ़ी ऊंची चोटी पर होने के कारण इसका पता लोगों को काफ़ी देर में लगा दोस्तों। फिर धीरे धीरे यहाँ पर मंदिर का निर्माण करा दिया गया। जो स्थानीय लोग थे यहाँ के, उन्होंने यहाँ पर मंदिर का निर्माण कराया, जो जहाँ पर अभी आपको मंदिर स्थित मिलता है। यहाँ 20 साल पहले लगभग मंदिर नहीं था, खुले आसमान के नीचे शिवलिंग स्थित था। यह कर्नाटक बाबा बताते हैं और स्थानीय लोग भी यही बताते हैं। कर्नाटक बाबा वो हैं जो यहाँ पुजारी हैं, वो हैं। ये मैं आपको जानकारी दे दूं। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा छोटा कैलाश कहाँ स्थित है। यह हल्द्वानी के समीप, यह वैसे नैनीताल ज़िले में स्थित है, भीमताल ब्लॉक में, और यह काफ़ी ऊंची पहाड़ी की चोटी पर स्थित है दोस्तों। छोटा कैलाश नाम से ही आप जान सकते हैं कि यहाँ कोई मंदिर स्थित होगा भगवान शिव का, क्योंकि हमारा उत्तराखंड जो है दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि यहाँ भगवान शिव की जो मंदिर हैं जो स्थित है यहाँ, वह बहुत प्राचीन है। और दूसरी बात, सबसे ज़्यादा जो भगवान शिव के मंदिर मिलेंगे आपको भारत में, वह उत्तराखंड में मिलेंगे। और दोस्तों कई मंदिर तो ऐसे हैं जो बहुत प्राचीन है हमारे उत्तराखंड में, देवभूमि में, लेकिन उनका जो वह लोगों के बीच नहीं आए हुए हैं, उनके बारे में जानकारी नहीं है। तो ये मुख्य उद्देश्य देवभूमि उत्तराखंड का है कि आप लोगों को उन मंदिरों के बारे में भी बताया जाए जो बहुत टाइम से लोग उनके बारे में जानते नहीं हैं, और वहाँ तक आप लोगों को ले जाया जाए कि कितना मनमोहक दृश्य रहता है जब आप ऐसे मंदिरों में जाते हैं। देखिए कितना सुंदर और बारिश का मौसम है लेकिन मौसम चलने में कोई ज़्यादा आपको थकान नहीं लगेगी। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप यहाँ तक जो है वो रोड सड़क मार्ग से आप कैसे पहुँच सकते हैं। यहाँ से आप हल्द्वानी या किसी भी और जगह से आ रहे हैं। दोस्तों रानीबाग में HMT watch company है, उससे थोड़ा ऊपर से यहाँ के लिए रोड बनी हुई है। उस रोड के ज़रिए आप अमृतपुरा भोसा होते हुए पिनरो गांव तक पहुंच सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको 3-4 किलोमीटर की जो है वो खड़ी चढ़ाई, जहां अभी हम चढ़ रहे हैं, जो वीडियो में आप देख रहे हैं, वो चढ़ाई चढ़नी होगी, जिस पे आप 3-4 किलोमीटर चढ़ाई चढ़ने के बाद पहाड़ी की चोटी पर पहुंचेंगे। वहां आपको भगवान शिव का प्राचीन मंदिर जो छोटे कैलाश नाम से स्थित है वह नज़र आएगा। उसका सुंदर नज़ारा आपको नज़र आएगा। देवभूमि उत्तराखंड आपको इस वीडियो के माध्यम से भी वहां ले जा रहा है। और आप वैसे आना चाहते हैं तो ज़रूर आएँ एक बार छोटा कैलाश, जो कि भीमताल ब्लॉक में स्थित है। दोस्तों जो प्राकृतिक सौंदर्य होता है वह आपको ऐसी जगह देखने से मिलेगा। देखिए कितना खूबसूरत दृश्य है। और दोस्तों यहाँ जो अभी जो हम पैदल रास्ता है 3-4 किलोमीटर की खड़ी चढ़ाई का, वह उतना बना हुआ नहीं है, अभी कच्चा ही है, बनना है थोड़ा काम, लेकिन जो शिवरात्रि थी तब काम रुका हुआ था। वैसे कंफर्टेबल है, ऐसा कुछ नहीं है। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं 3-4 किलोमीटर के बाद मंदिर के सामने। ये आप मंदिर के दर्शन कर पा रहे हैं। भोलेनाथ का जो छोटे कैलाश नाम से प्रसिद्ध मंदिर है, वह मंदिर ये स्थित है दोस्तों। ये चोटी है पहाड़ की और यहाँ पे भोलेनाथ का ये मंदिर स्थित है। खुले आसमान के नीचे है दोस्तों। बस मंदिर का निर्माण कर दिया गया है इधर उधर से, और साथ ही 1-2 मंदिर और हैं यहाँ पे। इसकी ये तो आप जो मुख्य मंदिर है छोटे कैलाश का वो देख पा रहे हैं सामने वीडियो में। ये महाशिवरात्रि की वीडियो है दोस्तों, इसलिए आपको थोड़ा भीड़ ज़्यादा मिलेगी। और आप किसी और हिंदू त्योहारों पर जाएंगे तब भी आपको भीड़ ज़्यादा मिलेगी, लेकिन आप किसी और मौसम में चले जाएंगे तो भीड़ कम मिलेगी आपको। आप कंफर्टेबली देख सकते हैं, दर्शन कर सकते हैं। ये है दोस्तों सामने जो मंदिर है, ये पहाड़ की चोटी है। अभी मौसम बारिश का है, पूरा धुंध है, तो इस वजह से आपको दिख नहीं पा रहा।
दोस्तों देवभूमि की छोटी सी कोशिश जो आपको छोटा कैलाश मंदिर तक ले जाने की और साथ ही मंदिर के बारे में जानकारी देने की, आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अधिक से अधिक लोगों तक शेयर ज़रूर करें दोस्तों। जय देवभूमि, जय उत्तराखंड। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।